आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र, जो बायोलॉजी का एक क्या है, चैप्टर है या सब्जेक्ट चैप्टर है या एक पॉइंट है, कुछ भी बोल सकते हैं। जब बड़ा क्लास में जाएगा तो एक चैप्टर रहेगा, छोटा क्लास में रहेगा तो एक क्या रहेगा, पैराग्राफ रहेगा कहीं पे। तो क्या है डाइजेस्टिव सिस्टम, यानी कि पाचन तंत्र क्या है। इसमें कुछ हम पॉइंट लिख के रखे हैं, जैसे कि pachan kya hai और कैसे और कैसे होता है, यानी कि pachan kya hai और पाचन होता कैसे है। पेट में गुड़गुड़ क्यों होता है, क्यों और कैसे होता है। पेट में जब गुड़गुड़ देखते हैं, कभी कभी खाना वाना खाते हैं तो क्या होता है, पेट में गुड़गुड़ होने लगता है, तो क्यों होता है और कैसे होता है। पेट में गैस कैसे बनता है। बच्चा दूध पीता है, बच्चा क्या कहता है, देखेंगे कि बचवा क्या होता है, दूध पीता है, तुरंत अगर उल्टी करेगा तो दही उल्टी कर देता है, तुरंत बकरेगा तो क्या करेगा, तो उल्टी करेगा तो क्या करेगा कि दही उल्टी करता है, तो जस्ट तुरंत दही कैसे बन जाता है। और धुआं डकार सुने होंगे, बहुत देहात में सुनते होंगे कि हमको ना धुआं ढकार हो गया, बहुत अजीब सा ढकार आ रहा है पूरा। तो धुआं ढकार क्यों होता है और कैसे होता है, ये सब सब हम पॉइंट को डिस्कस करेंगे। तो चलिए ये सब हम लोग आगे देखेंगे कि ये क्या, पहले हम लोग का क्या है, pachan kya hai और कैसे होता है। तो पाचन का शुरुआत मेनली कहाँ से होता है हमारा, हमारा मेनली कहाँ से हो जाता है, हमारा मुख से हो जाता है। पाचन का शुरुआत कहाँ से होता है, मेनली हमारा कहाँ से हो जाता है, मुख से हो जाता है। ये हम कोई आदमी बना रहे हैं, देखिए मेनली हमारा कहाँ से शुरू हो जाता है, मुख से। क्या हो जाता है, पाचन का शुरुआत हमारा मुख से हो जाता है। समझ में आया होगा आप लोग को। मेनली कहाँ से हो जाता है हमारा, मुख से क्या हो जाता है, पाचन का शुरुआत हो जाता है। ये हमारे कोई चचा है, इनका बाल वाल भी बना देते हैं हम। तो क्या है, मेनली कहाँ से हमारा मुख से चालू हो जाता है। मुख में क्या होता है, सबसे पहले उसको थूर एकदम कूच काच के थूर थार के उसको क्या करते हैं, एकदम हलवा बना देते हैं। तो पाचन का शुरुआत कहाँ होता है, पहले सबसे पहले मुँह। कोई भी बड़ा बड़ा चीज़ को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देना क्या कहलाता है, पाचन कहलाता है। अभी नहीं कि इतना छोटे छोटे टुकड़े, नहीं, इसमें क्या होता है एकदम छोटा, सबसे छोटा क्या होता है, ग्लूकोज। हमारा शरीर किसमें लेता है, ग्लूकोज, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन और फैट, ये सब में क्या लेता है, हमारा भोजन लेता है। नहीं हम रोटी खाते हैं तो रोटी क्या किसमें बदलता है, ग्लूकोज में बदल गया है। चावल किसमें बनता है, ग्लूकोज। सारा जो मीठा चीज़ रहता है किसमें बनता है, ग्लूकोज। तो बड़ा बड़ा रोटियां को, इतना बड़ा रोटी को किसमें बदल दिया, छोटा छोटा एकदम कण में बदल दिया, जिसको ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज कहा जाता है। ये सब में छोटा छोटा टुकड़ा में तोड़ के हमारे शरीर में अंदर न्यूट्रिशन के रूप में लेते हैं, उसको क्या बोलते हैं, उसी को पाचन हम लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पाचन बोलते हैं उसी को। तो सबसे पहले क्या पढ़ेंगे हम लोग, मुख के बारे में, यानी कि मुँह में क्या क्या होता है और नहीं होता है। हमारे मुंह के अंदर क्या है, दांत है। देखिए आप पीछे में कितना होता है, तीन गो दांत होता है, बड़का चौड़ा चौड़ा, जिसको हम लोग थूर थार करने के लिए एकदम पूरा यूज़ करते हैं। खूब बड़ा बड़ा चीज़ को तोड़ने के लिए क्या करते हैं, किसको कूचने के लिए सबसे पहले पहले क्या करते हैं, इससे क्या करते हैं कि इसको, हमारा दांत कितने भाग में बटा है, हमारा दांत चार भाग में बटा है। सबसे पहले क्या होता है, premolar, जो सबसे पीछे molar क्या होता है, molar सबसे पीछे वाला, उसके आगे दो को देखिएगा ऐसे ऐसे रहता है, इसको क्या बोलते हैं, premolar. Molar, उसके बाद क्या होता है, premolar. प्री माने होता है पहले, उसके पहले molar के पहले क्या है, premolar. उसके आगे क्या है, इसे भूर करने वाला, इसको क्या बोलते हैं, canine. Canine गन के जैसा लग रहा है, canine. Canine क्या कहते हैं, गन जैसा है, इसको क्या कहते हैं, इससे कोई भी चीज़ को क्या कहते हैं, भूर करते हैं, यानी कि छेद कर देते हैं।
छेद करने के लिए कौन सा यूज़ करते हैं? ये canine का यूज़ करते हैं हम लोग, जिसमें। और इसको काटने के लिए कौन सा यूज़ करते हैं? इंकस। क्या होता है? इन inciger, सॉरी inciger, क्या कहते हैं? इंकस बोल रहे हैं, inciger क्या है? inciger। इसको आगे सबसे पहले क्या करते हैं? इससे काटते हैं हम लोग, किसी चीज़ को काट देते हैं किससे? inciger से। उसके बाद canine से क्या करते हैं? उसको छेद करते हैं। उसके बाद canine, canine से क्या करते हैं? छेद करते हैं। फिर premolar, अब इसके बाद क्या होता है? molar होता है। इसकी संख्या कितना होता है? तीन इधर और तीन इधर, दोनों साइड तीन तीन होता है। premolar कितना होता है? दो दो होता है। और इन canine कितना होता है? एक एक होता है। और inciger कितना होता है? चार होता है। ये नीचे वाला है, बट टोटल कितना होता है? थर्टी टू। ये नीचे वाला या ऊपर वाला जो भी मानिए, इसके ऊपर भी एक होता है। लेकिन दांत का, दांत का फॉर्मूला आप लोग पढ़ेंगे, दांत का फॉर्मूला उसमें क्या होता है कि इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस, सुने होंगे, इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस। तो ये क्या है? इक्कीस तेईस है, इसको ना आधा आधा बांट दिए हैं। देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा? दो एक, फिर दो तीन, यही यही इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस। इसे क्या कहते हैं? दांत का फॉर्मूला कहते हैं। अब दांत, दांत कैसे बना, कैसे होगा? दांत मानने की बना होगा, ये देखिए हमारा क्या है, ये दांत है। तो दांत बना कैसे? दांत के ऊपर तीन गो लेयर होता है, तीन गो लेयर होता है, देख रहे होंगे तीन गो लेयर, यहाँ नाम हम लिख दिए कि पहला क्या होता है, ऊपर वाला सबसे मजबूत होता है, क्या होता है? मजबूत, सबसे क्या होता है? मजबूत होता है, इसको क्या बोलते हैं? enamel. ऊपर वाला का जो सबसे मजबूत होता है उसको क्या बोलते हैं? enamel. उसके अंदर एक और लेयर होता है, पतला सा लेयर होता है, उसको क्या बोलते हैं? dentine बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? dentine. और उसके नीचे जब दांत देखेंगे, कभी आपका दांत टूटा होगा बचपन में, तो उसके अंदर देखेंगे खून वून लगा रहता है, अंदर मांस जैसा रहता है, इसके अंदर छेद जैसा रहता है, उसमें क्या रहता है? खून वून रेड रेड से क्या रहता है? खून, खून सा दिखता है। तो उसको क्या बोलते हैं? उसे, उसको, उसको बोलते हैं चेम्बर।
उसको चेंबर या पल्प बोलते हैं।
वही हमारा दांत तक क्या है, वहीं से हमारा खून पहुंचता है दांत में। दांत में ब्लड कहाँ से पहुंचता है? उसी में देखते होंगे ऐसे अंदर खून जैसा लगा हुआ रहता है। जब दांत टूटता होगा, ऐसे छोटा होंगे बचपन में तो तोड़ के अंदर से देखेंगे तो अंदर में गड्ढे में क्या रहता है? खून जैसा रहता है। वो क्या हमारा दांत का मांसल एरिया है। क्या है? मांसल एरिया है, जिसके उसी में क्या है? ब्लड व्लड जो है दांत में जाता है। ऊपर से क्या enamel, उसके बाद dentine, उसके बाद क्या होता है? तीसरा नंबर में होता है चेम्बर। और दांत कितने प्रकार का होता है? दांत चार प्रकार का होता है। कौन सा? पहला molar, दूसरा premolar, तीसरा क्या हो गया? canine, बंदूक से मारेंगे canine, और inciger. Inciger क्या करता है? काटने वाला काम करता है। canine क्या करता है? छेद करने वाला, छेदने वाला काम करता है। premolar क्या करता है? थोड़ा छोटा छोटा थूरेगा, और ये क्या करेगा? पूरे एकदम कचकचा के थूरेगा। कौन से थूरेगा? पूरे molar. Molar क्या करेगा? पूरा एकदम एकदम पूरा थूर थार के। हमको बोला गया था कि बत्तीस बार चबा के खाएगा ना तो खाना अच्छा से पचेगा। हम बत्तीस बार चबाने का दस पंद्रह बार में हमारा खाने में सब खत्म हो जाता था। <laughs> बत्तीस सोलह सत्रह बार चबाए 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 चबाए, सब खाना धीरे धीरे ऑटोमेटिक अंदर चल जाता था। बत्तीस बार कभी पहुंचा ही नहीं।
अब इसमें क्या क्या छूट गया हमारा, अब कि दांत, दांत आखिर दांत है तो बना किससे होगा, दांत किससे बना होता है, तो कैल्शियम, कैल्शियम, कैल्शियम सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है, दूध में। कैल्शियम किससे बना होता है, कैल्शियम फास्फेट से बना होता है। दांत किससे बना होता है, कैल्शियम फास्फेट से। और कैल्शियम इसलिए बोला जाता है दांत मजबूत होगा दूध पीने से। कैल्शियम सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है, दूध में पाया जाता है। तो क्या हो गया, सबसे मजबूत हमारा किससे होता है, कैल्शियम फास्फेट से। Calcium phosphate, phosphate, calcium phosphate से क्या होता है, हमारा दांत को मजबूती मिलता है। तो हम दूध पियो और दांत पूरा मजबूत रखो। अब दांत मजबूत होता है तो कमज़ोर भी होता है। दांतों का क्षय, नाम सुनेगा, दांतों का क्षय किससे होता है, एफ यानी कि फ्लो-, फ्लोरीन से क्या होता है, हमारा दांत का क्षय होता है। फ्लोरीन से क्या होता है, हमारा दांतों का क्षय होता है। फ्लोरीन से क्या होता है, हमारा दांतों का क्षय होता है। फ्लोरीन, फ्लोरीन से क्या होता है, हमारा दांतों का क्षय होता है। कम म-, मजबूत किससे, कैल्शियम फास्फेट से, कैल्शियम फास्फेट से होता है। और बना किससे होता है, कैल्शियम फास्फेट से। और कमजोर किससे होता है, फ्लोरीन से हो जाता है। और कैविटी यानी कि देखिए, मीठा चीज़ खा के अगर आप, आप सो गए और मीठा अगर आपका दांत में लग गया तो क्या होता है, दांत में कीड़ा लग जाता है, इसको बोलते हैं खोड़ा जैसा ऐसा दिखेगा, प्रचार में दिखाते हैं खोड़ा लग गया। इसलिए कभी भी रात में सोने से पहले या तो अच्छे से कुल्ला कर ले, या करे कुल्ला करके सोए, या तो आप ब्रश करके सोए, जिससे क्या होगा जो खाना आपका दांत में फंसा नहीं है, या दांत में अगर फंस गया तो क्या होगा, वहाँ पे बैक्टीरिया मुंह में हमारा बनेगा और वो बैक्टीरिया क्या करेगा, वहाँ पे धीरे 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 क्या होगा, खड्डा कर देगा। और इसलिए चॉकलेट क्या होता है, मीठा होता है, दांतों का दांत क्यों सड़ जाता है बच्चा लोग का, अब चॉकलेट खाया और उसका मुंह अच्छा से धोया नहीं और सो गया, और सोने के बाद क्या है उसमें चॉकलेट पूरा लगा रह गया, उसमें क्या हुआ कीड़ा लग गया, कीड़ा लगने के बाद क्या होता है ब्लैक हो जाता है पूरा दांत, काला काला पूरा दांत हो जाता है। इसलिए बच्चों का दांत बहुत जल्दी सड़ता है, इसलिए ज़्यादा चॉकलेट नहीं देना चाहिए। और वो भी कौन सा, जो लेबड़ लेबड़ा जाने वाला, जो पूरा लेबड़ा जाता है, लिबिर लिबिर जितना चॉकलेट रहता है वो सब तो एकदम नहीं खाना चाहिए, उससे क्या होता है दांत खराब होता है। खाएं तो तुरंत ब्रश करके उसके बाद सोना चाहिए। इसमें और कुछ छूट गया, हाँ एक चीज़ और छूट गई, बताना भूल गया आप लोग को कि हमारा जीवन काल में कितना दांत निकलता है। तो देखिए बीस गो दांत है जो हमारा टूटता है और बत्तीस गो दांत हमारा क्या है, जन्मता है। मतलब कि बत्तीस गो दांत होता है जिसमें बीस गो क्या टूट के फिर से जन्म जाता है। तो जीवन काल में टोटल बत्तीस और बीस कितना हो गया, जीवन काल में अगर पूछेगा तो बावन गो। और दूध का दांत जिसको बोलते हैं तो बीस, बीस गो रहता है दूध का दांत, जो क्या होता है टूट जाता है, टूट के फिर से क्या होता है जन्मता है। तो ये एक बार जन्मा बत्तीस को पूरा, उसके बाद क्या वो टूटने लगता है एक उम्र के बाद, तो क्या होता है कि बत्तीस टोटल दांत कितना हो जाएगा, बावन गो हो जाएगा। और अकल दांत, अकल दांत एक होता है, अक्कल दांत ये इसको बोलते हैं कि अक्कल दांत, premolar का जो थर्ड molar है ये क्या है, अक्कल दांत है। ये सब जो है ये थर्ड, ये क्या है हमारा अक्कल दांत है। तो ये कब निकलता है, जैसे जैसे आपका एज बढ़ते जाएगा वैसे वैसे चौदह से अठारह बीस तक ले क्या होगा आपका निकलता है, इसको अकल दांत भी कहते हैं। अब एक बच्चा लोग का भी दांत का फॉर्मूला होता है, एक बच्चा क्या होता है, बच्चा के ये निकलता है, ये निकलता है, यानी कि दो एक निकलता है, ये निकलबे नहीं करता है, क्या है कि ये जीरो हो गया और ये क्या है, ये दोनों निकलता है हमारा पहला molar और दूसरा molar, तो क्या हो गया इक्कीस जीरो दो इक्कीस जीरो दो क्या हो जाएगा हमारा बच्चा का दांत का फॉर्मूला हो जाएगा। कहे कि ये निक, ये निकलता है, ये निकलबे नहीं करता है, ये ये निकला, ये दो, ये निकलेगा हमारा इन canine, canine गन निकलेगा, ये हमारा premolar निकलेगा ही नहीं, और ये दो गो molar निकलेगा, पहला molar दूसरा molar तीसरा molar नहीं निकलता है। तीसरा molar को ही क्या बोलते हैं, अक्कल दांत बोलते हैं। ये कब निकलता है, ये चौदह से अठारह के एज के बीच में कभी भी निकल सकता है, अठारह बीस तक भी चल जाता है कभी कभी। और वो निकलेगा आपका जब टेन when eleven twelve में जाएगा तब बहुत दर्द देता है, उस टाइम जब फाड़ के पूरा निकलेगा मांस को तो बहुत ज़्यादा दर्द देता है।